आज दस नंबर वाटे नूतून पाटी अपरिशे रूदबधन कर छेंदार चेलिंग जेला तिन मुलकोंग्रेदे शभापति रंचन सरकर के तरफ से आज एक ओफिस का उद्हाटन किया जा रहा है जिसमें हमारे जिला के सभापति रंचन सरकार जी जिला के बरिश्ट नेता स्वमित्रो कुन्डू जी इस वाट के पूर्व सभापति संजैपाल चोधरी जी इस वाट के हमारे अभी पार्टी के सभापति बावलादा अनादी जी और सभी लोग हमारी महला नित्री सभी लोग यहां के उपस्तिते हैं अभी हमारे गला के सभापती रंजर सरकार जी पार्टियों बिश्गा उद्ध हाटन करेंगे कर दो छीकर मेंडा नित्रा नित्ना क्या रुझ रुझा लुट करेंगि choice तुट looked such a justice लुट एंधी लुट परोओंड लुट कladım तो हो टुट प्राइप ine जाना आंठे नहिए लिए ग्रगाब लिए क्या जा अक्रणा जा अजिक जा जाशो सिल्गुरी दस नमबर वाड़े तेनुमूल कांग्रेस कार चालाए उद्वदन को लेन तर्चिलिंग जला तेनुमूल कांग्रेस वावर्फते रंजोन सरकाय महासाय उबस्थित्रोचन तोलेर आरो समानितो नित्रिक्ट बर्गु टर्चिक खास्थित्रोचन तो समानित्रोचन स्नुम्ला मराण्यमूदने चाह बदग though आने अपके आफ 수ot स्थित्रोचन से दीवर्फते मईनाळ समुसलिंट बदग उने चाह जो हिंदी में क्या बंगला में हिंदी आप जानते हैं कि 17 एप्रिल को सिलिगुरी दरजनी जिला और जल्पागीरी जिला के इलेक्शन होने जादा है एसेंबली इलेक्शन दस नंबर वार्ड यह बहुत महत्यपण वार्ड है जहां ज्यादा से ज्यादा हमारे सहर का गन्न मन्न सब बिजनिसमेन ज्यादा से ज्यादा रहते हैं लेकिन यह इस वार्ड में कुछ इलाखा ऐसे भी है कि एक तरफ पूरा अंधेरा और एक तरफ उचाला हमारे इस सहर का जनम के बाद यहां मानंदा रोज इनकोच्मेंट हो रहा है मामपंतियों ने बाचपा ने कॉंगरेस ने यह लूटने का खाम बहुत दिनों से चला रहा है अब इस मानंदा के उस पार जो कांसिलर है जो डेप्टी मेर है हमने जिन्देगी में नहीं सुना कोई जीवित विक्ती के नाम पर मानंदा नदी का एक अंग्स को उसको दखल करके उसके उनीका नाम पर उन्हां हुआ कलनी बैड करोरों का अल्हांद ली हुई है मानंदा एक्शन प्लैन अभी तक हमारा साहर को नहीं मिला दस करोर रूपिया हमारा इस नादी और मानंदा घाट का संदेरी जीय करण का लिए हमारा माननी मुख्यमंत्री मौंता बेनार जी ने हमारा सरकर ने दिया है लेकिन उस द्वस करोर रूपिया जो प्लैन वाइज होना था हमारा साहर को ग्रीन बनाने के लिए ग्रीन सिटी मिशन से जो पैसा दिया गिया वो पैसा नगन निगम और 40 साल से सिली गुरी में एक ही आदमी जो 20 साल मंत्री थे काउंसिलर थे चेर्मेन थे मेयर थे एड्मिस्टिटी बोट का चेर्मेन थे उन्होंने उनका समयकाल में 40-45 साल में सिली गुरी को अंधेरे में ढखल दिया तो इस बार हमारा सिली गुरी चाहता है कि उन एक बेक्ती के लिए जो कस्ट हमारा नागर को पूठाना पड़ रहा है उनसे हम लोग को मुक्ती चाहिए इस बार पूरा नगर पूरा जिला ठान लिया है कि सिली गुरी में जरूर इस बार परिवर्टन होंगे और कोई पार्टी नहीं है जो सिली गुरी को बचा सके इस सहर को बचाने के लिए एक ही आदमी है उनका नाम है मंता बेनार जी उनी का नेत्रित्यों में सिली गुरी में विकास हो सकता है उनी का नेत्रित्यों में हमारा नए पिरी को नोकरी मिल सकता है उनी का नेत्रित्यों में हमारा इस सहर का जो हार्ट है जो रिदय है मानन्दा उनको हम बचा सकते है और विशेश कर हर एक साल जो छट मैया के पुजा के समय सद्धावलू को जो कस्ट उठाना पड़ता है सहर में जबकि पढ़ना के बाद अगर बरा छट पुजा कहीं होता है वो है सिलिवरी पूरा भारत में तो उस पर ना बारा साल से भाजबा का जो देश का सांसाद है ये लोगों ने कभी नहीं किया दो दो बार इन लोगों ने मंत्री बे थे देश का कुछ नहीं किया और पैतालिस साल से बाम पंतियों ने कॉंग्रेस ने जो धोकादारी सिलिगुरी का नगर का जो नागरिकों को किया है उसका जबाब इस बार ज़रूर मिलेगा असक भर्चाच को इस बार जमाना जब नहीं किया नगर का नागरिकों ने तो राजनेतिक और डेवलप्मेंट का जो कारिय है वो हम हमारे लिए हमारे आगे आने वाला फिरी के लिए खराब होगा इसलिए इस बार सब ने मिल कर आईए यह सहर को सरकार के हाथ में दिया चाहिए जहां पर बिजोगी वांगरेस का गडबंदन संगठनिक स्तर पहर हम लोग इतना सकतिसाली है कि हर एक वाट में हर एक रोड में आप कहीं भी जहिए बंगाल में हमारा जहन्डा दिखाए देंगे आपको, हमारा कारिय करता दिखाए देंगे आपको, दूसरा किसी भी पार्टी का इतना कारिय करता नहीं है, इंस्टेंट कुछ रियक्शन नहीं हुआ है, नहीं मैं बोलता हूँ, लेकिन हम साफ एक है और हमारा candidate महमता बेनरजी है महमता बेनरजी तीसरे बार बंगाल के मुक मंतरी बनने जा रही है और इस बार सिलि गुरिकों नाग्रिक महमता बेनरजी को इस सीट से जिताएंगे यह हमारा उमीद है और हम यहां का डेवलाप्मेंट का काम, यहां का पीएजल का जो समस्था है, यहां डिनेज का जो समस्था है, सुहरेस का जो समस्था है और सबसी बड़ी बात हमारा सहर का विदाए महाननदा नदी को हमको बचाना है जहां पर एक आईकॉन फुटबॉल के बाइचुन गुटिया को क्या क्या गया था उसक बटने चानियों ने हराया था तो इस बार उम्परकास मिस्का को लाए कितने टाप लग रहा है अगरी मुकाव में देखिए हर एक लड़ाई टाप होता है ऐसा बात नहीं है कि हम प्रा नागरीक को सुविदा कैसे दिया जाता है दुआरे सरकार में दिदी के बोलो में आप लोगों का घर-घर में एक भी आदमी यह नहीं बता सकते है कि मंता ने मेरा घर में कुछ जुछ बड़ी बात है यह नागरीक जो परिशवा होता है यह शिलिकुरी में बंद हो गया जहां जाहिए आप देखिए गंदेगी ये ली के रस्ते पे अटका हुआ है गाड़ी अाटका हुआ है एंबुलेंस अटका हुआ है पेशेंट अटका हुआ ये बेहुसता का परिबर्तन होना चाहिए जो लोग नाराज कीञतोंए उसे कैसे मिल्दाश की कुछ नहीं है आम साब मम्ताविनाजी को देखके बाटि करते हैं आमारा पाटिक अशोम्मान करा होच्छे बांगलार मेह देर के किवाब्य अशोम्मानीती करा होच्छे भारतवर्श's रहक पात्र महेला मुक्क मंत्री जाके बोईरा गतोडाई से अपुमान कोच्छे ताके मेरे फेला चक्रान तो होच्छे किन्तु मानुस ता स्वंगयाचे लखो लखो कोटी-कोटी मानुस राशिवद ता स्वंगयाचे एबार भांगलार में जितुए देखिए ये पिछले बारा मैना में कविट का समय में आप लोगों ने देखा कौन था रस्ता में साथ मैना हम लोग हमारा परिवार का साथ में ही थे नगन निगम प्रसाशनिक बोर्ड में ये लोग सब थे पिछले 40-45 साल सरकार में थे तीस साल का जो राजनीती का बात मेरा छोटा भाई कर रहा है हम भी चतिस साल से हमली पॉलिटिक्स में है और सिली कुरी को डेफलाप्मेंट करने के लिए और जो 45 साल से यहां एक ही आद्मी जो हम लोग को सोशन कर रहा है हम लोग को साशन कर रहा है इस चाता है इससे मुक्ति दिलाने का काम नागरीकों ने करेंगे भाजपा का जो विशाय है वो तो भाजपा बोल सकता है लेकिन हम एक यहां का भूमी पोत्र होने का नाते यहां का एक बेटा होने के नाते सिली गुडी हम चाते हैं सिली गुडी का डेबलप्मेंट चाते हैं सि ये जल का जो समस्था है जो हमारा नया पिरी का जो काम का समस्था है इससे मुक्ति मिलना चाहिए सिल्ली गुरी में कोई भी कुछ भी बोल सेकता है